आधुनिक युग में भी अंधविश्वास लोगों पर किस तरह हावी है, इसकी मानगी देखने को मिली Baghpat में, जहां एक तांत्रिक के कहने पर मासूम के शव को कब्र से निकाला गया और फिर शव के साथ तांत्रिक क्रिया की गई। मामला Baghpat के कमाला गांव का है, जहां सात साल की मासूम तनु को सांप ने काट लिया और बच्ची की मौत हो गई, जिसके बाद धार्मिक मान्यताओं को मानते हुए तनु को हिंडन नदी किनारे एक कब्र खोद दफना दिया गया। लेकिन इस बीच एक तांत्रिक ने सांप के काटने से हुई मौत पर मृतका को जिंदा करने का दावा किया। तांत्रिक के दावे पर परिजन विश्वास कर बैठे और शव को कब्र खोद कर तांत्रिक को सौंप दिया। इस पूरे मामले की जानकारी होते ही पुलिस आनन फानन में मौके पर पहुंची और तांत्रिक को गिरफ्तार कर शव को पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया।
हमारे थाना क्षेत्र में एक कमाला गांव है, वहाँ पे लगभग दो दिन पहले एक सात साल की बच्ची है, उसको सर्प ने काट लिया था। उसके घर वालों ने उसका इलाज भी कराया था, प्लस तांत्रिकों के यहाँ दिखाया था। उसके बावजूद भी उसकी मृत्यु हो गई थी। उसको ले जा करके हिंडन नदी के किनारे उसको दफना दिए थे गड्ढा खोद करके। फिर इसी बीच में एक तांत्रिक ने इनको ये गुमराह कर दिया कि मैं सांप काटे हुए बच्चे को जिंदा कर देता हूँ। इसी पर विश्वास करके उनके परिजनों ने उस तांत्रिक के सहयोग से उस डेड बॉडी, बच्ची की जो डेड बॉडी थी उसको निकाल करके अपना झाड़ फूक कर रहा था। इसी पर सूचना पा करके मौके पर पुलिस गई और तांत्रिक डेड बॉडी को पीएम के लिए भिजवा दिया गया और जो तांत्रिक है जो संबंधित है उनके खिलाफ आवश्यक वैधानिक कार्रवाई की जा रही है।
फिलहाल पुलिस गिरफ्तार तांत्रिक से पूछताछ कर रही है, लेकिन बड़ा सवाल ये है कि आखिर आज के इस आधुनिक युग में भी लोग कैसे तांत्रिकों की बात पर विश्वास कर लेते हैं। Punjab केसरी टीवी के लिए Baghpat से विवेक कौशिक की रिपोर्ट।